नमस्कार दोस्तों, मैं रण सिंह पवार और आप देख पा रहे हैं PMFO News के परिचय कार्यक्रम में, जो आज हमारे साथ में एक ऐसी सेलिब्रिटी जुड़ी हैं जो कि फॉरएवर मिसेज इंडिया शाइनिंग स्टार 2021 award से नवाज हाल ही में नवाजी गई हैं। बात कर रहे हैं नविता पंवार जी, आज हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। इनसे पहले सबसे पहले जो है नविता जी, आपको बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं आपकी उपलब्धियों पर भी और नव वर्ष की।
धन्यवाद। हार्दिक शुभकामनाएं PMFO News को और मेरे देशवासियों को नववर्ष की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं।
धन्यवाद। हमारे साथ में आज नविता पंवार जी जुड़े हुए हैं। पहले हमने जो एक इंटरव्यू लिया था मिसेज इंडिया फॉरएवर मिसेज इंडिया contest में जाने से पहले, और आज जो कि मिसेज इंडिया कॉन्टेस्ट हो चुका है और उसमें अवार्ड से नवाजी गई हैं मिसेज मिसेज इंडिया अवार्ड से नवाजी गई नविता पंवार जी, जो कि आप तीन क्राउन हमारे सामने देख पा रहे हैं, इनके बारे में पहले बताएंगे सिलसिलेवार।
जी आ, मैं बताऊं तो पहले मैंने आ, सिटी को रिप्रेजेंट किया, हिसार, मिसेस हिसार हरियाणा को रिप्रेजेंट करते हुए। ये मिसेस हिसार का क्राउन है और ये नेशनल यानी मिसेस इंडिया का क्राउन है।
यानी पहले आपको मिसेज हिसार चुना गया, उसके बाद मिसेज हरियाणा चुना गया और फाइनल में आप नेशनल का जो अवार्ड से नवाजे गए हैं मिसेज फॉरएवर मिसेज इंडिया शाइनिंग स्टार 2021 award से आपको नवाजा गया, तो कैसा लग रहा है?
हिसार चुना गया, हरियाणा जी, और उसके बाद शाइनिंग स्टार, बहुत अच्छा लग रहा है सर, बहुत ही ज़्यादा अच्छा, मैं बयान नहीं कर सकती और बहुत खुश हूँ इस अवार्ड को पाके।
तो क्या कहना चाहेंगे कि आज जो आपको अवार्ड नवाजा गया है, इसके पीछे जो ताकत लगी है, जो मेहनत लगी है, तो आ, कुछ ऐसे पल बताइए जो आपको इस अवार्ड जीतने के लिए इस मोमेंट में आए आपके।
सर, इस अवार्ड को जीतने की सबसे बड़ी ताकत मेरे हस्बैंड है मेरे लिए, और मेरी कम्युनिटी का और मेरे जो अभिभावक हैं उनका बहुत बड़ा सपोर्ट रहा है और उन्हीं की वजह से मैं आज इस क्राउन को विन कर पाई हूँ। तो मैं उनकी थैंकफुल हूँ, उनके धन्यवाद करती हूँ, दिल से धन्यवाद कि उन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म तक पहुँचाया, और ख़ास करके मेरे पति जिन्होंने हर पल हर मोमेंट पे मुझे आगे अप्रिशिएट किया और मुझे क्राउन की तरफ लेके गए। जी।
तो नविता जी, बात करें कि पहले हम मिस इंडिया का तो सुनते थे, लेकिन अब जो ये अवार्ड है एक अलग से जो है हुआ है मिसेज इंडिया का अवार्ड भी, तो इससे भी जो गृहिणी हैं, जो शादीशुदा महिलाएं, उनको क्या मिल पा प्रोत्साहन मिल पाएगा?
बिल्कुल मिल पाएगा। सर कि सीधी सी बात होती है कि आप सपने देखते हैं और सपने हर कोई देखता है, चाहे वो अनमैरिड हो या मैरिड हो, बट हमारे जो सोसाइटी, हमारा जो कल्चर है वो आफ्टर मैरिज ख़त्म सा हो जाता है औरतों के लिए कि शादी हो गई बस, अब शादी के बाद की ज़िंदगी आपकी स्टार्ट हो जाती है। तो बस यही कहना चाहूँगी कि शादी के बाद आपकी ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती है, आपके सपने दोबारा जागरूक हों, आप उनको जगाएं और उनको पाने के लिए थोड़ा ट्राई करें, सामर्थ्य दिखाएं अपना और उनको अचीव करें।
और रही बात मिस और मिसेस के इसी सिस्टम की, तो बस मैं यही संदेश देना चाहूँगी कि अपने सपनों के लिए जिएं, अपने सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़ें।
तो नविता जी, बात करें मिसेज इंडिया कॉन्टेस्ट चलते रहे हैं, तो अब ये मिसेज इंडिया भी आ गया है, तो क्या फ़र्क नज़र आता है मिस इंडिया और मिसेज इंडिया, हमारे दर्शकों को थोड़ा सा बताएंगे इसमें क्या डिफरेंट रहता है?
जी। जी। सर, मिस का तो लगा लीजिए कि 1960 से लोगों के दिमाग में है कि मिस इंडिया चुनी जाती है, मिस वर्ल्ड चुनी जाती है, मिस यूनिवर्स चुनी जाती हैं। बट मिसेस इंडिया को जो प्लेटफॉर्म दिया वो हमारी थैंकफुल हूँ मैं हमारी अब की गवर्नमेंट का, जिन्होंने पिछले आठ साल से मिसेस को ये मौका दिया कि वो भी मिस की तरह अपनी पहचान नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे वो बना सकती हैं। क्योंकि खूबसूरती सिर्फ मिस में नहीं होती है सर, मिसेस की खूबसूरती उससे कई गुना ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि वो एक माँ भी होती है, एक पत्नी भी है, एक बहन भी, एक बेटी भी है। तो ये खूबसूरती कई गुना बढ़ जाती है जब आप मिसेस इंडिया या किसी भी टाइप से आप मिसेस का टैग लेके चलते हैं, तो वो कई गुना ज़्यादा अप्रिशिएटिंग होता है सर।
तो नविता जी, जो आपने कॉन्टेस्ट में भाग लिया है मिसेज इंडिया के, तो इसमें जो आयोजक मंडल है, ये जो आयोजक जो संस्थान है, उसके बारे में बताएं।
सर अ, मैंने फॉरएवर स्टार इंडिया के साथ काम किया है। फॉरएवर स्टार हमारे आयोजक रहे हैं और सर बहुत ग्रेट टीम है, बहुत बड़ा और अच्छा प्लेटफॉर्म है, जिन्होंने एक एक को, आप ये मानिए, इवन सबसे बड़ी क्राउनिंग सेरेमनी आज तक के इतिहास में मिस और मिसेस की सबसे बड़ी crowning ceremony forever Mrs India, Miss India ने ही की है।
जैसे कि आपने जयपुर का जिक्र किया, जयपुर के अंदर आपने भाग लिया, होटल का नाम मैरियट, होटल मैरियट के अंदर ये कार्यक्रम रखा गया।
जे डब्ल्यू जे डब्ल्यू मैरियट जी। फॉरएवर स्टार का जो प्रोग्राम अभी सेरेमनी ऑर्गेनाइज की गई थी वो जे डब्ल्यू मैरियट जयपुर में की गई थी और बहुत ही कोऑपरेटिव टीम और टीम वर्क की अगर बात करें तो कोऑपरेटिव टीम रही है, कोऑपरेटिव वर्क रहा है और बहुत अच्छा अनुभव रहा है सर, बहुत ज़बरदस्त।
तो मिस इंडिया की बात करें तो करियर अलग सा रहता है, तो मिसिज इंडिया के लिए करियर की बात करें तो क्या आप इसमें अपना उज्जवल भविष्य देख रहे हैं?
सर, पहले तो जैसे ही मैंने forever star Mrs India star शाइनिंग स्टार का अवार्ड विन किया है, तो मैं बता दूं कि मैं नेशनल से इंटरनेशनल के लिए क्वालिफाई कर चुकी हूं। अब मैं इंटरनेशनल की फ़ाइट करूंगी, उसमें इंडिया को रिप्रेजेंट करूंगी। और सेकेंडली बात मिस और मिसेस के फ़र्क की बात की जाए तो ये ठीक है सर कि मिस की जो कैटेगरी है वो मॉडलिंग के लिए ज़्यादा जल्दी और बॉलीवुड में या फिर जैसे इंडस्ट्री में, फिल्म इंडस्ट्री में जल्दी ग्रैब अप होती हैं, बट मिसेस का अपना एक सम्मान अगर मैं बात करूं तो इस ये जो सिर पे ताज रखा गया है ये हमारे लिए बहुत बड़ा सम्मान है और मेरे समाज की मैं उस हर औरत को ये डेडिकेट करना चाहती हूँ जो इसमें आगे बढ़ के आना चाहती हैं। और करियर की बात करें तो सर हमारे लिए भी एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री है एंड जो भी फ़ोटोशूट इंडस्ट्री है, मॉडलिंग जिसको बोलते हैं, तो उसके साथ भी हम काम कर सकते हैं।
नविता जी, आपने फैशन डिज़ाइनिंग से एक शुरुआत ली और काफ़ी जो हमें जहाँ तक पता है कि काफ़ी महिलाओं को भी आपने जो है हस्तकला से जो निर्मित वस्तुएँ हैं उनके लिए भी आप वर्क कर रहे हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताएँ।
जी। सर मैं जब से मैंने एजुकेशन स्टार्ट की थी लाइक फैशन डिज़ाइनिंग में, तब से मैं डिज़ाइनर हूँ, इसी इंडस्ट्री से जुड़ी हुई हूँ। और अभी छः साल से मैं वुमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रही हूँ साथ में। तो ऐसी बहुत सारी औरतें मेरे टच में आई जो इंडिपेंडेंट होना चाहती थी, तो उनको मैंने लगभग पचास से साठ औरतों को मैं इंडिपेंडेंट कर चुकी हूँ, जैसा कि आपने बताया, हैंडीक्राफ्ट या जो वो सीखना चाहती थी उसी चीज़ को लेते हुए। दूसरा, मैं स्वदेशी की भी मेंबर हूँ, तो उनका बनाया हुआ जो भी क्रिएशन होता है, जो माल होता है, वो हम स्वदेशी के प्लेटफॉर्म से प्रमोट करते हैं। आगे भी मैं उनको ट्रेंड करते हुए या उनके लिए अब मेरे पास एक पहचान है, मेरे नाम की एक पहचान है, मेरा एक ओहदा है, तो उसको भी मैं चाहूँगी कि उसके थ्रू मैं उनके लिए और ज़्यादा और बेटर कर सकूँ। तो मैं बहुत सारी औरतों का सपोर्ट मैं यही चाहूँगी कि मैं उनको इंडिपेंडेंट बना सकूँ।
महिला सशक्तिकरण पे साफ बात करें तो महिला सशक्तिकरण पे आप काम करेंगे और महिलाओं के लिए अगर कुछ भी नया कर सकती हैं तो वो काम करेंगे आप।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल करूँगी सर। और मैं कोऑपरेट चाहूँगी हमारी सिटी की जो गवर्नमेंट है उसका भी, जो भी सिटी का प्रशासन होता है और स्टेट का भी, ताकि मैं उन औरतों के लिए कुछ खास कर पाऊँ।
तो मैं नविता जी, एक कुछ खास पल जो आप इस कंपटीशन के अंदर जो आपके रहे हैं वो बताना चाहेंगे।
सर मेरा सबसे खास पल तो यही था कि सिटी विनिंग का मुझे पता था कि मैं सिटी क्वालिफाई कर चुकी हूँ, मुझे स्टेट का भी कंफर्म था कि मैंने स्टेट भी क्वालिफाई कर दिया है। बट सर टॉप 19 में आने के बाद जब आपको अनाउंस होता है कि आप मिसेज इंडिया शाइनिंग स्टार हैं, वो मोमेंट मेरे लिए अनबिलीवेबल था और मैं वहाँ पे कुछ भी नहीं बोल पा रही थी और वो मेरे लिए बहुत बड़ा खुशी का पल था। मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती उस पल को, तो वो पल मेरे लिए सबसे अहमियत रखता है, वो पल मेरा।
चलो, कहीं ना कहीं असमंजस तो रहती है जीत को लेकर के, लेकिन आपका खास पल जो है आप जिसके अंदर कॉन्फिडेंस से कह सकती हैं कि भाई इसमें मैं जीतूंगी ही जीतूंगी, तो वो कौन सा पल रहा?
जी। सर वही मैं पहले कह चुकी हूँ कि टॉप 19 तक मुझे लग रहा था कि मैं श्योरली टॉप 19 को रिप्रेजेंट कर पाऊँगी, टॉप 19 में मैं पक्का जगह बनाऊँगी। बट सर मैंने अभी कहा ना कि नेशनल में आना और नेशनल की क्राउनिंग हासिल करना, वो मेरे लिए बहुत बड़ा मोमेंट था। मैं श्योर थी टॉप 19 के लिए, बट नेशनल की विनिंग मेरे लिए ज़्यादा प्राउडफुल है।
तो एक लास्ट क्वेश्चन करना चाहूँगा मैं हमारे दर्शकों के लिए, तो जो मिसेज इंडिया का जो कॉन्टेस्ट रहता है इसमें किस तरह की जो क्वेश्चनिंग है या किस तरह का जो आपका कंपटीशन है, प्रतियोगिता है, वो रहती है?
जी।
क्या क्या क्वालिटीज़ जो है उसके अंदर रहती है?
सर, पहले तो आपको अपने कल्चर से रूबरू होना पड़ता है, दूसरा आपकी सामाजिक भूमिका क्या है, तीसरा मिसेस के लिए ये क्राइटेरिया होना बहुत ज़रूरी है। आप एज का देखें, सिर्फ खूबसूरती का देखें तो ये चीज़ गलत होगी कहना कि ये सिर्फ खूबसूरती का प्लेटफॉर्म है, नहीं, ये ब्यूटी विद ब्रेन भी कहा जा सकता है। दूसरा, आपकी समाज को जो आपने आज तक दिया या आने वाले कल में आप क्या देंगे, वो क्वेश्चनिंग आपकी डिपेंड करती है। और दूसरा ये चीज़ भी काफ़ी महत्वपूर्ण आती है यहाँ पे कि जो आपकी आज तक की भूमिका के साथ साथ आप आने वाले कल में औरों को क्या दे सकते हैं। आप ये क्राउन पहन के उसके जो एक उसका जो एक गरिमा है उसको कैसे बरकरार रखते हैं, ये आपके लिए बहुत बड़ी मैटर करता है।
तो आप देख पा रहे थे हमारे साथ में विशेष मेहमान आज PMFO News के परिचय कार्यक्रम में नविता पंवार जी जुड़े हुए थे और भी बहुत सारे ऐसी सेलिब्रिटीज़ से हम आपको रूबरू करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहिए PMFO News से। धन्यवाद।